हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है आसिफ खान और आप सभी काफिट से स्वागत है मेरे चैनल आठिकवर टेक्नोलोजीस में दोस्तों आज हम चेक करेंगे कि किस तरह एक Apple Mac सिस्टम के अंदर Mac OS इंस्टल किया जाता है जिस तरह हम एक Non-Apple Products जैसे के Dell, HP, Lenovo में Microsoft Windows इंस्टल करते हैं उसी तरह हम एक Apple Mac सिस्टम के अंदर Mac OS इंस्टल करते हैं इसके अंदर हमें काफी सारे वीरियंट्स आ जाते हैं जैसे के Mac OS X Maverix, फिर Yosemite, El Capitan, Sierra, High Sierra और अभी का latest running version है Mac OS Mohoway तो आज हम scratch से चेक करेंगे किस तरह एक Mac OS Mohoway इंस्टल किया जाता है एक Apple Mac सिस्टम के अंदर तो आईए शुरू करते हैं आज का एक नया वीडियो आटिकूर्ट टेक्नोलोजीस में तो हम यूज़ करेंगे एक Apple का Macbook Pro Touch Bar Laptop साथ ही साथ हम यूज़ करेंगे एक USB Pen Drive और हमें लगेगा एक Type-C Converter ये Pen Drive इस Machine से Connect करने के लिए तो फिनाल इस Laptop के अंदर चेक कर लेते हैं कौन सा Mac OS X इंस्टल्ट है तो इसके अंदर इंस्टल्ट है Mac OS Sierra 10.12.6 वर्षिन और हमें अभी लगेगा Mac OS Mojave का Setup File वो Setup File डॉनलोड करने के लिए हम जाएंगे एप स्टोर पर और एप स्टोर पर हम सर्च करेंगे Mojave फर्स्ट आप्शन आपको दिख रहा है Mac OS Mojave हम डॉनलोड पर क्लिक करेंगे जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक घंटा टाइम दिखा रहा है यह डिपेंड करता है आपके इंटरनेट स्पीड पर इसका प्रोग्रेस चेक करने के लिए हम जाएंगे एप्लिकेशन फोल्डर पर यहाँ आप देख सकते हो Mac OS Mojave डॉनलोड हो रहा है अभी हम फिर से चेक करेंगे एप्लिकेशन फोल्डर पर यहाँ आप देख सकते हो इंस्टाल Mac OS Mojave कम्प्लीट्री डॉनलोड हो चुका है जो तक्रीबन 6GB का है अभी हम एक empty pen drive connect कर लेंगे जो minimum 16GB का होना चाहिए अभी हम इस pen drive को format करेंगे utilities में हम जाएंगे disk utility पर जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो Toshiba का empty pen drive यहाँ पर connected है इससे हम complete erase कर देंगे इससे हम नाम देंगे my volume इससे successfully erase हो चुका है अभी हम disk utility quit कर देंगे जैसे कि आप देख सकते हो my volume pen time यहाँ desktop पर बना गया है अभी हम जाएंगे google.com और वहाँ पर search करेंगे install macOS mohavay via terminal हमें first link पर click करना है तो यहाँ पर हर एक macOS versions के command lens दिये हो है जैसे कि आप देख सकते हो mohavay हाई sierra, sierra, el capogen यह सबके commands line दिये हुए है तो हम select करेंगे mohavay के command line और इसे copy कर लेंगे अभी हम जाएंगे terminal पर terminal पर जाने के लिए हमें जाना है utilities terminal पर अभी हम वो command line यहाँ पर paste करेंगे हमें password लालना है और अभी हम y press करके enter करेंगे अभी हमारे pen drive पर macOS mohavay install हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हो macOS mohavay का bootable pen drive रेडी हो चुका है अभी हम इसे test करेंगे अभी हमें system को shutdown कर देना है अभी हम system on करके option button को hold करके रखेंगे इससे हमें boot menu आ जाएगा अभी हम ये bootable pen drive connect करेंगे जैसे कि आप देख सकते हो macOS mohavay installer आ चुका है इससे हम select करके enter करेंगे यहाँ पर हम भाशा चुनेंगे इससे में zoom कर लेका हूँ भाशा सले करके हमें next करना है इसके बाद हम choose करेंगे disk utility यहाँ पर view पर क्लिक करके show all devices पर क्लिक करना है और जो internal SSD है उसे हम पर क्लिक करके erase करना है लेकिन यह erase करने से पहले आप data backup ज़रू ले लीजिए गा अभी मोहावे के लिए हम APFS चूज करेंगे जो कि एक advanced file system है और हमें जो नाम देना हो नाम दे सकते हैं फिलाल हम देंगे macOS मोहावे और हम इसे erase कर देंगे यह successful erase हो चुका है अभी हम disk utility quit कर देंगे और हम select करेंगे install macOS और continue करेंगे यहाँ पर continue करेंगे agree agree जैसे कि हमने जो format किया था macOS मोहावे वही party select करके हम next करेंगे तकरीबन 20-25 minutes time लगेगा उसके बाद आपका macOS setup पेज आ जाएगा इसमें आप आपका Apple ID install कर सकते हो यह setup लेटर कर सकते हो आप series setup कर सकते हो यह लेटर भी setup कर सकते हो touch ID आप set कर सकते हो यह मेरे touch ID में successfully install कर चुका हूँ यह आपका macOS मोहावे इंस्टॉल हो चुका है तो अभी हम about this mac में चेक करेंगे macOS मोहावे version 10.14.4 इंस्टॉल हो चुका है इस बाद सिस्टम अग्रीड चेक कर लेंगे यह mac is up to date तो हमारा macOS मोहावे successfully install हो चुका है तो दोस्तों आपको हमारा आज का वडियो पसंद आया होगा अगर आपकी कुछ भी questions है queries है तो आप हमें comment section में message कर सकते हैं next Saturday मिलते हैं सुबादस बजे इसी चैनल पर तब तक के लिए take care bye bye जले कर वो और नहुत है